हालो फ्रेंज्स वेल्कम बैग टो दी चैनल और आज है सैटरड़े नुगोंग्स सेटरड़े यानिवीकेंज्स वीकेंज्स यानिवी फन क्योंकि आज होती है डैडा की चुटी तो वीकेंज्स जो होते हैं वो रुद्रांच के लिए फन होते हैं द है और इसलिए आज ए प्लैन किया है कि ये बीदी क्यू हमने पिछले हक्ष़ल Ayamk talking के माच से इसको हम लोग सब्सक्राइब वीससे बनाने के लिए और उ भरवेवं वह ईक्साइटेड बाबी क्यू करोगी कब उपन करोगी कर रहा है तो आज़ invece है नहीं हो रहा है तो हम लोग जलते स्पिलिटी चोखा बनाने के लिए यह जो बीवी क्यू है वो छोटा सा है बहुत ही ट्रेंडी और स्टाइलिश मुझे लगा आप अपने कार में रखो और चार-पांच लोगों के लिए एनफ है और कहीं भी पिक्निक पे जाओ कार में रखो पिक थोड़ी देर में हम इसकी अन्बॉक्सिंग भी करेंगे और हमने सोचा कि लिट्टी से पहले क्यों न हम इस पे जोखे के लिए आलू और टमाटर को भी बावी क्यू कर लें मैंने एक तरफ आटा लगा लिया लिट्टी के लिए आटे मैंने थोड़ा सा तेल और नमक डाला था और इसको ढखके फिर मैंने रख दिया मुझे लगा था कि सत्तू यहां पे नहीं मिलेगा बट यहां सत्तू ऑनलाइन एजिली अपिलेबल है ऑनलाइन या स्टूर में कहीं भी जो इंडियन स्टूर्स होते हैं वहां पे सत्तू एजिली मिल जाता है तो मैं भी लिटी की फिलिंग के लिए जो है वो फिलिंग तयार कर लूँगी फिलिंग के लिए जो और भी चीजे चाहिए होती है जैसे प्याज मिर्चा अद्रक लेसन जो है वो सब मैं अभी रेडी कर लूँगी यह में घर में लेसन खताम हो गया था लेसन का इसमें बह में अचार और सरसू का तेल भी डालती हूँ और थोड़ा सा नीबू भी डालती हूँ पिर मैंने आटे में फिलिंग धग के और लिट्टी बना के रख ली थी और उसे भी कपड़े से ढग दिया था ताकि वो ड्राइ न हो जाए तब तक रमन जो है उसकी अन्बॉक्सिंग कर रहे थे इसे सेट करने में हमें ज्यादा मेहनत नहीं करना पड़ा क्यूंकि इसमें ज्यादा कुछ है नहीं उपर नीचे का कवर है और एक स्टैंड है जिसमें हम कोईला जला सकते हैं और एक ग्रिल है जिस पे बीबीक्यू करेंगे देखने में हैं यह बड़ा स्टाइलिश था मुझे तो बड़ा ही अच्छा लगाई है हमने बाबी क्यू के लिए बुली से चार कोल खरीदा था और हमने फायर स्टार्टर भी लिया था यह नॉमल चार कोल है इस बार हमने लिया था नेक्स टाइम हम सोच रहे हैं हार्ड़ चार कोल लेंगे उससे जो है वो फ्लेवर जादा बैटर आएगा अब फाइनली हमने स्टार्ट किया है बीबी क्यू करना इसमें कुछ भी नहीं है जस नॉमल हम लोग जो गाउं में जैसा करते थे कोले पर वैसा ही करना है बट इसको आप अगर बीस मिर तक प्री हीट करने के लिए छोड़ दोगे तो उसके बाद इस पर कुछ भी बीबी क्यू करोगे तो आपका बहुत ही जल्दी हो जाएगा अदरवाइस ये हीट होने में थोड़ा टाइम लेता है और साथ ही साथ मैंने जो है वो चोखा भी बना लिया था बैंगन के चोखे में हम लोग आलू भी यूज़ करते हैं कई लोग बैंगन के चोखे में सिर्फ और सिर्फ बैंगन रखते हैं बट हमें ऐसा फील होता है कि आलू जो है वो बैंगन के चोखे को अकाटेस इनहेंस कर देता है तो हम लोग हमेशा जो है वो आलू बैंगन औ यह रेखिए थोड़ा फील आ रहा ना कि एकदम कोईले पे बनावा जैसा फील आ रहा ना उसमें ग्रिल के वो मार्क्स भी आ गए हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में हमें तो बहुत ही टेम्टिंग लग रहा था और हम इस टेस पे बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो गया थे खाने के लिए हमने फिर इसे ग्रिल से उठा के सीधा कोईले में डाल दिया था ताकि जो वो साइट से हैं वो भी चार हो जाए और अच्छे से कुख हो जाए अब फाइनली यह रेडी हो गया है हमने सूती कपड़े से जाड लिया था और अब प्लेटिंग हो रहे है इसकी खाने के लिए यम यम I know यह वीडियो जो है वो रेसिपी ओरेंटेड व्लॉग था बट उस दिन सैटेड़े था और मैंने सोचा कि मैं फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर लूँ बच्चों के साथ इंजॉय कर लूँ तो मैंने कुछ और शूट नहीं किया था बट डेफिनेटली नेक्स वीडियो में और भी अलग कॉंटेंट रहेगा तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो और इस वीडियो को देखने के बाद आप घर में लिटी जोखा बनाएंगे और घरवालों के साथ लिटी जोखा खाके इंजॉय करेंगे अगर आपको यह वीडियो अच्छा अजय करो यह उंदगे नहीं यह वीडियो को यह वीडियो अच्छा टेанд वेखने हुझे यह वीडियो को आ लगाद लगा लगा हो बादे हो आपको एई पसक आपको यह बादारे में लेगा हुआत बादे करेंगे इता लुड़ हैं को आपको वीडियों ऑज़ पश ख़े झाल झाल